Hello friends, your education guide में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ अपडेट केनरा बैंक की तरफ से। अगर आपका केनरा बैंक में अकाउंट है तो आपकी जेब पर यह बदलाव बहुत ही भारी पड़ने वाला है, क्योंकि केनरा बैंक अभी तक जो सेवाएं देती थी अब उसने उसके रेट बढ़ा दिए हैं। चलिए फटाफट जानते हैं वो कौन कौन सी सेवाएं हैं जिनके रेट चेंज हो गए हैं। पहला बदलाव उन्होंने किया है चेक रिटर्न होने पर जो शुल्क यानी कि फीस लगाई जाती थी उसको लेकर। तो दोस्तों ये तो हम सभी को पता है कि अगर कोई टेक्निकल रीजन की वजह से हमारा चेक बाउंस हो जाता है तो उसके लिए कोई फीस नहीं ली जाती, लेकिन अगर उसकी इंस्पेक्शन करने के बाद हमें पता चलता है कि वो चेक हमारी वजह से ही बाउंस हुआ है तो एक हजार रुपये से कम का जो चेक अगर वापस होता है तो उसके ऊपर जो चार्ज लगेगा वो दो सौ रुपये लगेगा। वहीं अगर दस लाख रुपए से कम वैल्यू का अगर कोई चेक बाउंस होता है तो उस पर तीन सौ रुपये लगेंगे। इसी तरह से दस से पचास लाख के मूल्य के बीच में अगर कोई चेक बाउंस होता है तो उस पर पाँच सौ रुपये लगेंगे और पचास लाख से ऊपर का और एक करोड़ के अंदर का जो चेक बाउंस होगा उस पर हजार रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा और उसके बाद एक करोड़ से ऊपर की रकम होगी तो दो हजार रुपए का जुर्माना लगेगा। दूसरा बदलाव है डेबिट रिटर्न को लेकर। इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस के जरिए लोग इन्वेस्टमेंट से लेकर कर्ज चुकाने तक की सभी सेवाएं लेते हैं। इसमें एक निश्चित तारीख को ग्राहक के खाते में एक तय रकम कट जाती है, लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमारे खाते में पैसा नहीं होता तो रकम नहीं कट पाती है, जिस पर बैंक चार्ज लगाती है। ईसीएस डेबिट के रिटर्न होने पर अगर रकम थाउजेंड रुपीज से कम है तो तीन सौ रुपये लगेंगे, लेकिन अगर रकम थाउजेंड रुपीज से ज्यादा और पांच हजार के बीच में है तो चार सौ रुपये और पांच हजार से ऊपर और दस हजार के बीच में होगी तो साढ़े चार सौ रुपये। और वहीं अगर एक लाख से कम और दस हजार से ज्यादा रकम हुई ईसीएस डेबिट रिटर्न पर चार सौ पिछहत्तर रुपये का अमाउंट देना होगा। अगला बदलाव है न्यूनतम अमाउंट जमा करने को लेकर। बैंक के मुताबिक एवरेज मिनिमम बैलेंस ना रखने पर ग्रामीण इलाकों में पाँच सौ रुपये, वहीं अगर कोई कस्बा है और छोटे शहर है तो वहां एक हजार रुपये और अगर कोई बहुत बड़ी सिटी है तो वहां दो हजार रुपये का शुल्क लगाया जाएगा। वहीं किसी महीने औसत बैलेंस ना रखने पर शहरों में पैंतालीस रुपए से उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए तक की फीस लगाई जा सकती है और उस पर जीएसटी भी लगाया जाएगा। और कस्बों और शहरों के लिए ये अमाउंट होगा पैंतालीस रुपए से लेकर नौ सौ निन्यानवे रुपए तक और उस पर जीएसटी अलग से लगेगी। और वहीं अगर आप गांव में रहते हैं तो ये फीस होगी पैंतालीस रुपए से लेकर चार सौ निन्यानवे रुपए तक। अगला बदलाव है मोबाइल और इंटरनेट के जरिए अगर आप फंड ट्रांसफर करते हैं तो बैंक के मुताबिक तो बैंक के मुताबिक एक हजार रुपये से कम के अमाउंट पर कोई भी फीस नहीं लगेगी। अगर एक हजार रुपये से दस हजार रुपये की रकम ट्रांसफर करते हैं तो तीन रुपये फीस लगेगी। वहीं अगर पच्चीस हजार से दस हजार रुपये के बीच का फंड ट्रांसफर करते हैं तो पांच रुपये फीस लगेगी। फिर अगर एक लाख से कम के फंड ट्रांसफर करते हैं तो उस पर आठ रुपये की फीस लगाई जाएगी। फिर अगर लाखों में ये अमाउंट होता है, जैसे कि एक से दो लाख रुपए के बीच में आप फंड ट्रांसफर करते हैं तो पंद्रह रुपये फीस और दो से पांच लाख के बीच में तो बीस रुपये फीस लगाई जाएगी। और इसके साथ ही मोबाइल नंबर, ईमेल पता आदि में बदलाव के लिए आपको पचास रुपये की फीस देनी होगी। तो दोस्तों इस तरह से केनरा बैंक अपने द्वारा दी जाने वाली सभी सेवाओं के लिए आपसे जो चार्जेस लेती है, अब उसमें उसने बढ़ोतरी कर ली है। अगर आपका अकाउंट है तो आप इसमें कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अगर आप अकाउंट खुलवाने की सोच रहे हैं तो आपको एक बार ज़रूर सोचना चाहिए। तो फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।